दोस्तों, अपने एंड्रॉयड स्मार्टफोन को कैसे अपडेट करें, ये सवाल आपके मन में जरूर आता होगा, क्योंकि अगर आप अपने एंड्रॉयड स्मार्टफोन को अपडेट नहीं करते हैं तो इससे आपको काफ़ी नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो इस वीडियो में मैं आपको जो तरीका बताने वाला हूं उससे आप अपने किसी भी एंड्रॉयड स्मार्टफोन को बहुत ही आसान तरीके से अपडेट कर सकते हैं, वो भी मात्र एक क्लिक में। क्योंकि मैंने कई वीडियोज़ देखी हैं जिसमें आपको जो तरीका बताया गया है वो बहुत ही लंबा तरीका बताया गया है, लेकिन मैं आपको बिल्कुल शॉर्ट में बताने वाला हूँ कैसे आप अपने किसी भी मोबाइल को अपडेट कर सकते हैं। चाहे आपके पास सैमसंग का फोन हो, चाहे रेडमी का हो, एम का, oppo, vivo, किसी भी कंपनी का हो, सबकी प्रोसेस बिल्कुल सेम होती है। बस आपको समझना जरूरी होता है कि आपको किस तरह से अपने मोबाइल में सॉफ्टवेयर को अपडेट करना है। चलिए मैं आपको बताता हूँ नया तरीका कैसे आपको अपने मोबाइल के सॉफ्टवेयर को अपडेट करना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, अच्छी लगे तो आप इसको लाइक करके शेयर जरूर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। मोबाइल के सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए सबसे पहले हमें मोबाइल की सेटिंग में आना है। सेटिंग ओपन करने के बाद अब यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर थोड़ा नीचे जाना है, और जैसे कि आप नीचे आएंगे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सिस्टम का। तो दोस्तों यहाँ पर हम सिस्टम वाले ऑप्शन पर एक बार जैसे कि टच करेंगे तो इसके बाद आपके मोबाइल में सॉफ्टवेयर अपडेट का एक ऑप्शन आएगा। चलिए मैं इस पर एक बार टच करता हूँ। अब ये देखिए दोस्तों, मेरे मोबाइल में आ चुका है सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन। अब आपको क्या करना है, आपको एक बार सॉफ्टवेयर अपडेट पर क्लिक करना है। लेकिन दोस्तों इस पर क्लिक करने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। अगर आप इन बातों का ध्यान नहीं रखेंगे तो आपके मोबाइल के सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं पाएंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जब भी आप अपने मोबाइल के सॉफ्टवेयर को अपडेट करें तो सबसे पहले तो आप अपने मोबाइल को चार्जिंग में लगा कर रख दीजिए, जिससे कि आपकी मोबाइल की बैटरी फुल चार्ज हो जाए। फुल चार्ज मोबाइल की बैटरी होने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल के इंटरनेट डाटा को बिल्कुल फास्ट रखना है, वरना आप चाहें तो आप किसी के वाईफाई से कनेक्ट करके अपने मोबाइल के सॉफ्टवेयर को अपडेट कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके से हो जाएगा। चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे, और सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम सॉफ्टवेयर अपडेट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर लेते हैं। जैसे कि हमने सॉफ्टवेयर अपडेट पर क्लिक किया, आप देख सकते हैं हमारे सामने आ चुका है डाउनलोड नाउ का एक ऑप्शन। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे कि हम डाउनलोड नाउ पर क्लिक करेंगे तो हमारे मोबाइल में सॉफ्टवेयर अपडेट होने शुरू हो जाएंगे। लेकिन इससे पहले आपको जो, जो मैंने बातें बताई हैं उसका आपको ध्यान रखना है। तो ये देखिए हमारा जो अपडेट है बहुत ही कम एमबी का है। अगर आप पहली बार अपडेट कर रहे हैं अपने मोबाइल को तो हो सकता है वन जीबी का भी अपडेट हो सकता है। आप सबसे पहले अपने इंटरनेट का ध्यान रखें, आपके इंटरनेट की स्पीड थोड़ी फास्ट होनी चाहिए। तो चलिए हम डाउनलोड नाउ पर एक बार क्लिक कर लेते हैं। डाउनलोड नाउ पर जैसे कि हमने क्लिक किया, इसके बाद हमारे सामने आ रहा है कंटिन्यू का ऑप्शन। दोस्तों हमसे ये पूछ रहा है क्या आप अपने मोबाइल डाटा से ही अपने सॉफ्टवेयर को अपडेट करना चाहते हैं। अगर आप अपने वाईफाई से करना चाहते हैं तो ये ऑप्शन नहीं आएगा। फिलहाल मैं अपने मोबाइल डाटा से ही अपडेट करने वाला हूं, तो यहाँ पर हम कंटिन्यू पर एक बार क्लिक कर देंगे। अभी देखिए दोस्तों मेरे मोबाइल के सॉफ्टवेयर अपडेट हो चुके हैं और बहुत ही छोटा सा ही अपडेट था, इसीलिए बहुत ही फास्ट हुआ है। अभी देखिए हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर इंस्टॉल नाउ का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। हम इस पर एक बार क्लिक करेंगे। जैसे कि हम इंस्टॉल नाउ पर क्लिक करेंगे हमारे सामने एक लोडिंग का ऑप्शन आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, आपको अपने मोबाइल के पावर बटन से बिल्कुल भी छेड़छाड़ नहीं करनी है। अपने मोबाइल को आपको बिल्कुल भी ऑन ऑफ नहीं करना है, इसको ऐसे ही ऑटोमेटिक आप चलने दीजिए। ये देखिए दोस्तों हमारे मोबाइल में इंस्टॉलिंग शुरू हो चुकी है। अब इसे हमें बिल्कुल ऐसे ही चलने देना है हंड्रेड परसेंट होने तक। ये देखिए दोस्तों हमारे मोबाइल में पूरा सॉफ्टवेयर आ चुके हैं और ये वेरीफाई हो रहा है। इसी तरीके से हमें इसको इसको चलने देना है, बिल्कुल भी छेड़छाड़ मोबाइल में नहीं करनी है। और इसके बाद आप देख सकते हैं फाइनली हमारे मोबाइल में सॉफ्टवेयर अपडेट हो चुका है। अब यहाँ पर हमें एक रिस्टार्ट नाउ का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। जैसे कि हम रिस्टार्ट नाउ पर क्लिक करेंगे, हमारा मोबाइल थोड़ी देर बंद होगा और उसके बाद ऑन हो जाएगा और जो भी हमारे मोबाइल में अपडेट आया है वो आपको अपने स्मार्टफोन में देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने किसी भी स्मार्टफोन को बहुत ही आसान तरीके से अपडेट कर सकते हैं। मैंने आपको बिल्कुल सिंपल सा तरीका बता दिया है। अगर आपका कोई और सवाल हो तो आप मुझे नीचे कॉमेंट्स करके जरूर बताइएगा। अगर आपके मोबाइल में सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं आ रहा है तो आप सेटिंग में जाने के बाद अपडेट लिखकर भी अगर सर्च करेंगे तो वो आ जाएगा। तो I hope की वीडियो आपको पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.